Hello दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel jilshad Damroat में। तो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे कि किस तरह आप अपने मोबाइल फ़ोन से है अपने फ़ोन से वीडियो को अपलोड कर सकते हो। एंड फ्रेंड, video upload कर कर यूट्यूब पर आप लाखों में अर्निंग कर सकते हो। तो इसी टॉपिक पर बात करेंगे। एंड फ्रेंड, सन 2022 में जो अब नया साल चल रहा है उसमें हमें किस तरह अपनी जो वीडियो है वो रैंकिंग करनी है उसकी, एंड किस तरह उसमें टैग्स लगाने हैं, डिस्क्रिप्शन लिखनी है, टाइटल देना है, एंड कहाँ से हम जो है कि अपने जो बढ़िया बढ़िया जो वायरल टैग्स हैं उनको कॉपी कर कर अपने वीडियो में लगाकर एंड वीडियो को अच्छी रैंक कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये यही हमारा टॉपिक है, इसी पर हम बात करेंगे। एंड यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में लाल बटन है उस पर क्लिक करें एंड घंटा को ज़रूर दबाएं। एंड फ्रेंड, यदि आप चाहते हो कि हम इसी तरह का सिलसिला जारी रखें तो हमें लाइक करें एंड हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको पसंद आई है या नहीं आई है। तो वीडियो करते हैं फ्रेंड स्टार्ट।
तो मोबाइल फ़ोन है उसमें मैं पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन करता हूँ। एंड यहाँ मेरा जो क्रोम ब्राउज़र है वो ओपन हो रहा है। मैंने इसमें यूट्यूब खोल लिया है एंड मैं इसको सिंपली यहाँ से क्रोम इसको मैं कर लेता हूँ डेस्कटॉप साइड पर। एंड ये फ्रेंड डेस्कटॉप साइड में ओपन हो जाएगा लाइक लैपटॉप की तरह। तो मैं इसको फ्रेंड थोड़ा जूम करता हूँ। एंड जूम करने के बाद फ्रेंड मैं यहाँ मेरा फ़ोटो का आइकन है, मैं सिंपली इसी पर टैप करता हूँ। एंड टैप करने के बाद फ्रेंड यहाँ है your channel, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ से जो मेरा YouTube channel है वो डेस्कटॉप साइड पर ओपन हो जाएगा।
हेलो दोस्तों, मैं हूं jilshad Damroat, स्वागत है हमारे YouTube channel Jilshad Damroat में।
and friend मैं यहाँ से एंड फ्रेंड मैं यहाँ जो कस्टमाइज चैनल है यहाँ पर जाता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ।
आज हम
एंड क्लिक करने के बाद फ्रेंड ये मेरा यूट्यूब स्टूडियो से ओपन हो जाएगा। एंड मैं यहाँ इसको यूट्यूब स्टूडियो से ओपन कर लेता हूँ। फ्रेंड ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस सामने आएगा। तो फ्रेंड यहाँ आपका जो चैनल है वो कस्टमाइजेशन आ जाएगा। यहाँ पर यहाँ आपको सिंपली दिख रहा होगा चैनल कस्टमाइजेशन। एंड फ्रेंड इस तरह का इंटरफेस सामने आने के बाद हमको चलना है क्रिएट, यहाँ है क्रिएट का ऑप्शन, जस्ट जो मेरा फोटो है इसके बिल्कुल साइड में। तो फ्रेंड सिंपली मैं इसी पर टैप करता हूँ। एंड टैप करने के बाद फ्रेंड <clears throat> मैं आपको जूम कर कर दिखाता हूँ। यहाँ है, यहाँ फर्स्ट ऑप्शन है upload video एंड सेकंड है गो लाइव एंड थर्ड है क्रिएट पोस्ट। एंड फ्रेंड हमें करना है video upload, तो मैं यहाँ upload video पर क्लिक करता हूँ। एंड क्लिक करने के बाद फ्रेंड कुछ इस तरह का इंटरफेस सामने आएगा। अपनी जो फाइल है उसको कर लेता हूँ सेलेक्ट। यहाँ सेलेक्ट फाइल का ऑप्शन आ चुका है यहाँ पर।
तो फ्रेंड मैं सिंपली जो ये ब्लू कलर का आइकन है सिलेक्ट फाइल्स, यहाँ टैप कर देता हूँ। एंड टैप करने के बाद हमारे सामने फोर ऑप्शन आ जाएंगे। फर्स्ट है कैमरा एंड सेकंड है कैम कॉर्डर एंड थर्ड है रिकॉर्डर एंड फोर्थ है फाइल। यदि आप लाइव रिकॉर्ड करना चाहते हो तो यहाँ से रिकॉर्ड भी कर सकते हो एंड मैंने ऑलरेडी रिकॉर्ड कर रखी है अपनी फ़ाइल में, तो मैं सिंपली फ़ाइल पर क्लिक करता हूँ। एंड क्लिक करने के बाद फ्रेंड जो मेरी वीडियो हो वो मेरे सामने ओपन हो चुकी है यहाँ, तो मैं सिंपली इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ।
है वो हो चुकी है रेडी। अब मैं इसको करता हूँ एडिट। तो फर्स्ट है यहाँ टाइटल। मैं यहाँ टाइटल में जो अपने वीडियो है उसके अकॉर्डिंग लिखूँगा, यहाँ पर दूंगा। एंड फ्रेंड मैंने वीडियो बनाई है कि किस तरह आप अपने जो मोबाइल नंबर है उसको यूट्यूब से लिंक करते हैं। तो मैं यहाँ डालता हूँ, मैं यहाँ अपना जो कि टाइटल है वो इतने लिख देता हूँ। सो फ्रेंड मैंने यहाँ अपना जो टाइटल है वो यहाँ लिख दिया है। एंड फ्रेंड इसमें नीचे है, यहाँ पर है डिस्क्रिप्शन, यहाँ तो मैं यहाँ अपनी जो डिस्क्रिप्शन है जो वीडियो के बारे में है तो मैं यहाँ उसको लिख देता हूँ। फ़ोन नंबर नंबर को किस तरह से किस तरह से लिंक करते हैं, लिंक करते हैं। तो फ्रेंड मैंने यहाँ जो वीडियो है उसके बारे में बता दिया है। एंड मैं यहाँ अपना जो वायरल Tags है एंड जो हैशटैग है एंड जो मेरा वो है लाइक Social Media अकाउंट है, मैं उनको यहाँ पर एडिट कर दूँगा। उनके लिंक को मैं यहाँ कॉपी पेस्ट कर दूँगा। एंड मैं चलता हूँ अपने जो सो फ्रेंड मैंने लिखा था कि यूट्यूब से हम जो अपना फ़ोन नंबर है उसको किस तरह वेरीफाई करते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हो आपके सामने काफ़ी सारे जो वायरल Tags हैं वो यहाँ शो होने लगेंगे। तो मैं उनको सिंपली कर देता हूँ यहाँ से कॉपी। एंड फ्रेंड जो मेरे वायरल Tags हैं वो हो चुके हैं कॉपी। एंड मैं चलता हूँ जहाँ मेरी वीडियो है उसकी तरफ। एंड फ्रेंड मैं जो आ चुका हूँ अपने जो डिस्क्रिप्शन है उसमें। एंड मैं यहाँ से इसको थोड़ा लुकिंग के लिए स्पेस मारता हूँ। एंड स्पेस करने के लिए फ्रेंड मैं यहाँ जो अपने वायरल Tags थे जो मैंने कॉपी किए थे उनको कर देता हूँ मैं यहाँ पर पेस्ट। एंड पेस्ट करने के बाद यहाँ जितने मेरे Tags थे वो यहाँ जो है कि कॉपी हो चुके हैं। तो मैं इनमें से जितने मतलब मेरे को अच्छे लगते हैं Tags जो कि मतलब पॉपुलर है, उनको मैं रहने देता हूँ और बाकी को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। फ्रेंड मैंने यहाँ जो अपने जो Tags थे वो कर दिए हैं यहाँ सेट। एंड मैं इसमें जो अपने जो Social Media लिंक हैं उनको मैं इसमें यूट्यूब स्टूडियो से ही डालूँगा। एंड फ्रेंड मैं चलता हूँ आगे। आगे इसमें क्या क्या ऑप्शन है और मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ यहाँ कि किस तरह से मैं अपनी जो है कि Video Upload करता हूँ क्रोम ब्राउज़र से। एंड फ्रेंड नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ आपके सामने थंबनेल का। फ्रेंड यहाँ है थंबनेल्स। एंड यहाँ से आप जो अपने थंबनेल है वीडियो पर उनको भी आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो। एंड यदि आपके पास कोई कस्टम थंबनेल है आप यहाँ से उसको अपलोड कर सकते हो। तो मैं जो मैंने अपना थंबनेल है वो ऑलरेडी बना कर रखा है। और थंबनेल पर चलता हूँ। थंबनेल है वो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा जूम कर कर दिखा रहा हूँ। यहाँ पर जो मेरा थंबनेल है वो सिंपली हो चुका है अपलोड यहाँ पर। एंड मैं इसको चेंज भी कर सकता हूँ। एंड फ्रेंड नीचे है प्लेलिस्ट। अपनी प्लेलिस्ट है जो मैंने ऐड कर कर रख रख रखी है इसमें, मैं उसको यहाँ से सिंपली सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड सिलेक्ट करने के बाद जितनी मेरी प्लेलिस्ट हैं वो यहाँ मेरे सामने ओपन हो जाएंगी यहाँ पर। एंड यदि आप चाहते हो कि मैं एक न्यू प्लेलिस्ट जो है कि ऐड करूँ, आप यहाँ से यहाँ है ऐड न्यू प्लेलिस्ट, सिंपली इसी पर टैप करोगे। एंड टैप करने के बाद आप यहाँ से जो प्लेलिस्ट है उसका नाम दोगे। एंड यदि आप चाहते हो उसको पब्लिश करो तो पब्लिश कर दो, प्राइवेट करना चाहो प्राइवेट कर दो, एंड अनलिस्ट भी कर सकते हो उसको। तो दोस्तों मैंने जो अपनी प्लेलिस्ट है वो मैंने ऑलरेडी बनाकर रख रखी है। मैं यहाँ से इसको कैंसिल करता हूँ। एंड मैं जो है कि जो वीडियो बना रहा हूँ वो यूट्यूब रिलेटेड वीडियो बना रहा हूँ। तो सिंपली मैंने अपनी प्लेलिस्ट ऐड कर रखी है, मैं इस पर ब्लैक टिक कर दूँगा। एंड टिक करने के बाद यहाँ है डन का ऑप्शन, यहाँ पर यहाँ है डन का ऑप्शन, तो मैं सिंपली इसी पर टैप कर दूंगा। एंड टैप करने के बाद यहाँ दोस्तों आपसे कुछ परमिशन मांगेगा कि जो आपने वीडियो बनाई है वो मतलब बच्चों से रिलेटेड है या नहीं। तो मेरी जो वीडियो है वो बच्चों से रिलेटेड नहीं होती, तो मैंने यहाँ नो पर टिक कर दिया है। एंड यहाँ है सो मोर, तो मैं सिंपली इसी पर टैप करूँगा। एंड टैप करने के बाद यदि फ्रेंड आपने जो ये वीडियो है अपना प्रमोशन के लिए यदि आपने कुछ इसके लिए पे किया है तो आप यहाँ से टैप कर सकते हो। एंड मैंने कोई यहाँ नहीं किया है।
तो जो मैंने एंड यहाँ है Tags का ऑप्शन, यहाँ यहाँ से जो आप Tags है वो आप यहाँ से लिख सकते हो। तो मैं सिंपली यहाँ अपने जो Tags है वो यहाँ इंटर कर देता हूँ। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले हम लगाते हैं हैशटैग यहाँ पर। तो जो अपना वर्ड होता है उसको यहाँ पर इंटर कर देते हैं। जैसे मैं लिखता हूँ वेरीफाई, तो सिंपली मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ पर जाने के बाद इसको मैं डैश मारूँगा एंड वेरीफाई मोबाइल नंबर, फिर डैश ऑन, फिर डैश YouTube channel. तो टैग लिखने के बाद आप यहाँ से इसको इंटर करते हो तो यहाँ इस बॉक्स टाइप बन जाता है। तो यहाँ से आप जो अपने और Tags हैं वो भी यहाँ आप लिख सकते हो। तो मैं और Tags इसके बाद में लिखता हूँ। एंड फ्रेंड एंड फ्रेंड आप इसमें जो, जो कैटेगरी है उसको भी आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ, यहाँ है category, add your video to a category so viewer can find it easily. तो इसमें यहाँ यूट्यूब ने सिंपली लिख रखा है, आप यहाँ से जो वीडियो है उसकी कैटेगरी लिखें जिसके कारण जो व्यूअर्स है उसको इजीली से देख सकें। एंड यहाँ से काफ़ी सारी जो वी वे हैं, मतलब जो कैटेगरी है वो यहाँ शो होने लगेंगी। आप गेमिंग पर, स्पोर्ट्स पर, म्यूज़िक पर, किसी पर, कॉमेडी, इंटरटेनमेंट, एजुकेशन, किसी पर बना सकते हो। जो हमारी वीडियो होती है वह फ्रेंड एजुकेशनल पर्पज़ के लिए होती है, ये आपको मालूम होना चाहिए। फ्रेंड यहाँ मैंने जो अपनी Tags हैं एंड डिस्क्रिप्शन है, टाइटल है, थंबनेल है, वो यहाँ लिख दिया है। एंड सिंपली यहाँ है एंड फ्रेंड फाइनली जो यहाँ, यहाँ है नेक्स्ट का ऑप्शन, ये नीचे बिल्कुल कॉर्नर में, मैं सिंपली इसी पर टैप कर दूंगा। एंड टैप करने के बाद हमारे सामने जो सेकंड ऑप्शन है वो यहाँ आ जाएगा, यहाँ पर वीडियो एलिमेंट। यहाँ से आप यदि अपने वीडियो में सबटाइटल देना चाहते हो यहाँ से सबटाइटल ऐड कर सकते हो। एंड यदि फ्रेंड आप यहाँ एंड स्क्रीन ऐड करना चाहते हो तो यहाँ अभी मेरा जो एंड स्क्रीन का ऑप्शन है वो यहाँ वीडियो क्वालिटी की वजह से आ नहीं रहा। आप यहाँ से जो, जो वो है एंड स्क्रीन आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। एंड नेक्स्ट है फ्रेंड ऐड यहाँ कार्ड, यदि आप अपने वीडियो के ऊपर जो स्मॉल टाइप का कार्ड देखते हो जिसमें वीडियो चलती रहती है उसमें आता है कुछ लिखा, तो फ्रेंड वो यहीं से ऐड होता है। यदि आप अपनी वीडियो को वहाँ डायरेक्ट यूट्यूब से अपलोड करोगे तो उसमें यहाँ ये ऐड कार्ड सबटाइटल का ऑप्शन कहीं नहीं मिलेगा आपको, नहीं आप जो वीडियो है उसको जो है कि टैग लगा सकते हो। एंड फ्रेंड मैं चलता हूँ यहाँ पर ऐड कार्ड पर। ऐड कार्ड पर चलने के बाद फ्रेंड यहाँ से जो मेरी वीडियो है मैं उसको भी कार्ड के ज़रिए ऐड कर सकता हूँ, प्लेलिस्ट को या चैनल को। एंड फ्रेंड मैं यहाँ से जो वीडियो है उसको ही एडिट करता हूँ। एंड जो मेरी वीडियो है उसमें बताया है कि फ़ोन नंबर लिंक कैसे करते हैं। तो फ्रेंड मैं आपको बताऊंगा कि जो है कि YouTube channel किस तरह बनाते हैं, उसमें इस चीज़ को ऐड कर दूंगा। एंड जिस भी जगह आप ऐड करना चाहते हो, यहाँ एक, यहाँ एक स्टिक्स टाइप है, उसको आप वहीं पर रोक सकते हो। मैं इसको यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। और यहाँ है फ्रेंड सेव का ऑप्शन यहाँ, तो सिंपली मैं इसी पर टैप करता हूँ। एंड फ्रेंड यहाँ इस तरह का जो का ये है ऐड कार्ड, वो यहाँ इस तरह शो होने लगेगा जब वीडियो चलती रहेगी। तो सिंपली पहले मैं इसको सेव कर लेता हूँ। एंड फ्रेंड फाइनली जो हमारा जो कार्ड है वो हो चुका है यहाँ पर ग्रीन टिक, यानी कि ऐड, और यहाँ से आप उसको एडिट भी कर सकते हो। एंड फ्रेंड नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर, एंड सिंपली हम उसी पर नेक्स्ट कर देंगे। एंड नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड यहाँ ये चेक करता है जो यूट्यूब है, यूट्यूब कम्युनिटी है, वो यहाँ से लाइक कॉपीराइट स्ट्राइक है या क्लेम है उसको चेक करता है। तो फ्रेंड जो मेरी वीडियो है यहाँ उस पर कोई कॉपीराइट इशू नहीं पाया है। तो फ्रेंड जो मेरा ये है ओरिजिनल कंटेंट है। यदि मैं इसमें म्यूजिक ऐड करता लाइक और यूट्यूब से वीडियो उठाकर इस पर डालता तो इसमें कॉपीराइट क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक दिखा देता। तो फ्रेंड मैं करता हूँ सिंपली नेक्स्ट पर। एंड नेक्स्ट पर जाने के बाद यहाँ आपके सामने आ जाएगा जो वो है आप अपनी वीडियो को किस तरह कर सकते हो, यानी कि आप सेचुअल्ड में भी कर सकते हो, मतलब टाइम के अकॉर्डिंग किस तरह किस टाइम पर मुझे अपलोड करना है। एंड फ्रेंड आप यहाँ से अनलिस्ट भी कर सकते हो एंड प्राइवेट भी कर सकते हो। एंड यदि आप चाहते हो कि मैंने अपनी जो वीडियो है वो अच्छी तरह एडिट कर दी है एंड मैं इसको पब्लिश करना चाहता हूँ, तो आप यहाँ से, यहाँ पर है पब्लिश का ऑप्शन, आप यहाँ से सिंपली पब्लिक भी कर सकते हो। एंड फ्रेंड मैं अपनी वीडियो को अनलिस्ट ही रहने देता हूँ, मैं इसको यूट्यूब स्टूडियो में से जाकर और अच्छी तरह एडिट कर दूँगा। एंड सिंपली यहाँ है सेव का ऑप्शन, यहाँ पर तो मैं सिंपली सेव पर क्लिक कर देता हूँ।
एंड क्लिक करने के बाद ये वीडियो जो है कि अनलिस्ट हो जाएगी। एंड फ्रेंड, ये यदि आप चाहते हो कि मैं अपने जो ये लिंक है इसको मैं सोशल मीडिया पर शेयर करूं, लाइक टाल्क है, ये है, व्हाट्सअप है, फेसबुक है, ट्विटर है, ईमेल है, रेडिट है, आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर इसको एडिट वो शेयर कर सकते हो। तो यहाँ इसका जो वो है वो यहाँ डायरेक्टर ओपन हो जाएंगे। एंड ये यहाँ से जो वीडियो का लिंक है आप उसको यहाँ से कॉपी भी कर सकते हो। तो मैं इस वीडियो का लिंक को कॉपी कर लेता हूँ। एंड फ्रेंड, यहाँ वीडियो लिंक कॉपी एंड मैं इस चलता हूँ अपने बैक अपने यूट्यूब स्टूडियो पर। एंड फ्रेंड, वीडियो हमारी यहाँ पर आ चुकी है। यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी वीडियो है वो आ चुकी है। एंड फ्रेंड, यहाँ से आप अपनी वीडियो में और Tags लगा सकते हो और डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो। आप टाइटल चेंज करना चाहते हो तो टाइटल भी चेंज कर सकते हो। यहाँ से आप स्टूडियो में से जाकर आप इसको और अच्छी तरह से एडिटिंग कर सकते हो। एंड यदि आप चाहते हो कि अब ये एडिटिंग हो गई है, इसको मैं अपलोड करना चाहता हूँ, तो यहाँ से आप इसको यहाँ अभी जो मेरी वीडियो है वो यहाँ अनलिस्ट पर है। एंड इस पर जो नो कॉपीराइट स्ट्राइक है, यहाँ नॉन, यहाँ लिख रहा है नॉन। एंड फ्रेंड, मैं इसको और अच्छी तरह से एडिट कर कर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको किस तरह अपलोड करते हैं।
आ चुके हैं जो अपना स्टूडियो है यूट्यूब स्टूडियो, उसमें आ चुके हैं। हम अपनी जो है कि वीडियो को यहाँ से कर लेते हैं सिलेक्ट। एंड सिलेक्ट करने के बाद हम इसमें यहाँ एडिट करेंगे, आपको दिखाएंगे कि किस तरह हमने जो है कि वीडियो को एडिट किया है। एंड मैं आपको पहले यहाँ थंबनेल दिखाता हूँ। एंड मैं यहाँ से चेंज पर क्लिक करता हूँ। एंड चेंज पर क्लिक करने के बाद यहाँ जो मेरे थंबनेल है वो यहाँ शो होने लगेंगे। तो फ्रेंड, आप हमें कमेंट कर कर बता
फोल्डर्स हैं, जो फाइल के फोल्डर हैं वो यहाँ शो होने लगेंगे सभी। एंड जिस भी मैंने फोल्डर में जो अपना थंबनेल है वो छुपा कर रखा है, तो सिंपली मैं उसको कर देता हूँ यहाँ पर क्लिक। तो मैंने अपने फोल्डर में छुपा कर रखा है, मैं सिंपली टैप कर देता हूँ। एंड टैप करने के बाद मैं इसमें से देखता हूँ। एंड फ्रेंड, फाइनली जो मेरा थंबनेल है वो यहाँ पर शो होने लगा है।
आप हमें कमेंट कर कर बता सकते हो कि कौन सा जो थंबनेल है वो आपको बेस्ट लग रहा है। यहाँ एक, ये दूसरा एंड ये है थर्ड। एंड फ्रेंड, मैं इसको फर्स्ट वाले को ही पहले सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आ जाएगा यहाँ। एंड मैं इसको कर देता हूँ यहाँ पर डन। एंड डन करने के बाद जो हमारा थंबनेल है वो फाइनली हो चुका है एडिट। एंड थंबनेल ऐड करने के बाद हम और देखते हैं इसमें। एंड फ्रेंड, ये मैंने जो ये टाइटल है अपना कुछ इस तरह से सेट किया है।
एंड नेक्स्ट है यहाँ डिस्क्रिप्शन, यहाँ आपको डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन है, मैं इस पर टैप करता हूँ। एंड टैप करने के बाद मैंने जो है कि डिस्क्रिप्शन फ्रेंड जो प्रोफेशनल टाइप जिस तरह बड़े यूट्यूबर्स मनोज दे है, टेक्निकल योगी सर हैं, वो अपना डिस्क्रिप्शन कुछ इसी तरह से सेट करते हैं। एंड मैंने यहाँ पहले वीडियो के बारे में बता दिया है जो है कि किस टॉपिक पर हमारी वीडियो है। एंड यहाँ मैंने एक अपनी जो वीडियो है वो ऐड कर दी है कि हम किस तरह यूट्यूब चैनल बनाते हैं। आप उसको यहाँ से वॉच कर सकते हो। जो फ्रेंड नए हैं यूट्यूब पर उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है कि भाई किस तरह अपने यूट्यूब चैनल हम क्रिएट करते हैं। एंड मैंने यहाँ जो अपने Social Media अकाउंट हैं यहाँ पर, वो यहाँ पर सभी जो है कि ऐड कर दिए हैं। यहाँ मैंने जो अपना YouTube channel है उसका लिंक है, ये मेरा दूसरा YouTube channel है डैमरोथ गोल्डन। एंड ये मेरा Instagram लिंक है, Facebook लिंक है एंड Twitter लिंक है। एंड फ्रेंड यहाँ मैंने जो है कि टैग, अपने जो Tags हैं वो यहाँ मैंने एडिट कर दिए हैं। आप और भी Tags लगा सकते हो। यह इसमें आप जो कि 5000 वर्ड तक लिख सकते हो, जो कि मैंने यहाँ 2100 अप्रोक्स 2100 कुछ लिखे हैं। एंड फ्रेंड नीचे लिखे हैं मैंने हैशटैग, जो है कि हैशटैग जो मैंने अपने अकॉर्डिंग इसमें वीडियो के अकॉर्डिंग हैशटैग यहाँ डन कर दिए हैं। एंड नीचे मैंने अपना जो चैनल का नेम है वो यहाँ हैशटैग कर कर डाल दिया है। एंड फ्रेंड फाइनली मैंने लिख दिया है thank you for watching. And दो, दोस्तों कुछ इस तरह मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन जो है कि ऐड की है। एंड यहाँ है विजिबिलिटी, यहाँ से मैं इसको अभी चंद ही मिनटों में यहाँ से इसको पब्लिक करूँगा। एंड अब मैंने यहाँ ये अनलिस्ट पर सेट कर रखी है। एन ये पब्लिक है, anyone can search for and view, यहाँ से कोई भी इसको सर्च कर सकता है और इसको देख सकता है। एंड यदि आप इस पर प्राइमर सेट करना चाहते हो, यहाँ से इस पर क्लिक करोगे, ये डिब्बा है, बॉक्स है, एंड यहाँ से आप इसमें टाइम सिलेक्ट कर सकते हो। एंड अनलिस्ट पर anyone with the link can view, मतलब इसको वही लोग देख सकते हैं जिनको आप जो लिंक को शेयर करोगे। चुका है private. And third option private का है, यहाँ है private, only people you choose can view, जिस पीपल को आप मतलब व्यक्ति को चूज़ करोगे वही इस वीडियो को देख सकता है। एंड एंड लास्ट ऑप्शन है शेड्यूल का। एंड यहाँ से आप शेड्यूल भी कर सकते हो एंड उसमें टाइम डेट सेलेक्ट कर कर उसको कर सकते हो यहाँ से अपलोड।
एंड नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ ऑडियंस का, कि आप किस तरह की जो है कि वीडियो बनाते हो। तो यहाँ दो ऑप्शन है। फर्स्ट है it is made for kids, मतलब बच्चों के लिए है ये है, एंड यह है बच-, इसमें बच्चों से रिलेटेड नहीं है। तो हमारी जो वीडियो होती हैं वो बच्चों से रिलेटेड नहीं होती। एंड नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ आ जाएगा प्लेलिस्ट का, कि आप अपने जो वीडियो है उसमें प्लेलिस्ट ऐड कर सकते हो। कितनी भी प्लेलिस्ट आप ऐड कर सकते हो यहाँ से। जो हमारी वीडियो है यूट्यूब रिलेटेड वीडियो होती है, जिसमें हम यूट्यूब से रिलेटेड बनाते हैं कुछ। एंड यहाँ से आप इसको डन कर दोगे। एंड मैं यहाँ से इसको डन कर देता हूँ। एंड लास्ट ऑप्शन है यहाँ मोर का ऑप्शन, जिसमें टैग है, कैटेगरी है, कमेंट्स वमेंट्स। यहाँ देख सकते हो आप, मैंने कितने काफ़ी टैग यहाँ जो है कि ऐड कर दिए हैं इसमें। आप और भी टैग ऐड कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा ऐड करने, टैग ऐड करने से कोई फ़ायदा नहीं। तो यहाँ है हमारी जो वीडियो कैटेगरी है, वो यहाँ मैंने आपको पहले बता दिया था क्रोम ब्राउज़र में, जो हमारी वीडियो होती है वो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए होती है। तो यहाँ से आप उसको अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हो। नीचे डिलीट का ऑप्शन है यहाँ पर, डिलीट फ्रॉम यूट्यूब। यदि आप चाहते हो कि हमारी जो वीडियो है वो मतलब गलती से अपलोड हुई है या फिर उसमें आप चेंजिंग करना चाहते हो, उसको एडिट करना चाहते हो, तो आप यहाँ से उसको डिलीट भी कर सकते हो। तो दोस्तों हमारी जो वीडियो थी हमने इसी टॉपिक पर बनाई थी कि किस तरह हम जो है कि अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं यूट्यूब पर। एंड दोस्तों हमने जो वीडियो है वो हमने बनाकर रेडी कर दी है, यहाँ से उसको पब्लिक भी कर दिया है। एंड आप इसी तरह अपनी जो वीडियो है उसको क्रोम ब्राउज़र पर जाकर जो है कि अपलोड कर सकते हो। यदि आप डायरेक्ट यूट्यूब से करोगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं, उससे नहीं तो आप कार्ड उसमें लगा सकते एंड नहीं वीडियो को प्रमोशन के लिए वो कर सकते। एंड फ्रेंड आप अच्छा है कि आप क्रोम ब्राउज़र से ही अपनी जो वीडियो है उसको अपलोड करें करें। एंड आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। एंड वीडियो पसंद आने की सूरत में आप वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड घंटे को ज़रूर प्रेस करें। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.